नमस्कार, मैं सौरभ गोस्वामी। जैसे कि आप सबको पता है कि विधानसभा चुनाव का बुगल फूक चुका है और तमाम पार्टियों ने अपने अपने प्रत्याशियों की घोषणा करना आरंभ कर दिया है। Lalitpur सदर सीट की अगर हम बात करें तो बीजेपी ने रामरतन कुशवाहा के लिए चेहरा बनाया है, तो वहीं बीजेपी से टिकट मांग रहे तमाम प्रत्याशी कहीं ना कहीं निराश हुए हैं। दूसरी चीज आपको बताते चलें कि गंधर्व सिंह लोधी जो है उन्होंने निर्दलीय चुनाव लड़ने की बात कही है। ऑन कैमरा बोलने के लिए वो तैयार नहीं है, लेकिन तमाम रिकॉर्डिंग और दूसरी चीजों के आधार पर हम ये बात कर रहे हैं कि गंधर्व सिंह लोधी ने जो है निर्दलीय चुनाव लड़ने की बात कही है। यह बात भी चल रही कि वो कोई पार्टी से भी चुनाव लड़ सकते हैं, कोई पार्टी के संपर्क में वो चल रहे हैं और प्रयास किए जा रहे हैं कि आम आदमी पार्टी या कांग्रेस से वो आए। इस प्रकार की चीजें बिल्कुल स्पष्ट है, लगातार हमने उनसे संपर्क किया है, ये सब चीजें सामने आई। उनके समर्थकों की अगर बात करते हैं तो जबरदस्त नाराजगी समर्थकों के अंदर है। उनका कहना है कि तीन बार से लगातार केवल कुशवाहा को ही क्यों टिकट दी जा रही, वो भी एक ही व्यक्ति को टिकट क्यों दी जा रही, इस प्रकार की नाराजगी उन्होंने जताई है। और वाजिब भी है, चूंकि भारतीय जनता पार्टी कही जाती है कि किसी पार्टी या किसी जाति की पार्टी नहीं है, सर्व समाज की पार्टी और सर्व समाज का वोट मिलता है, तो फिर तो ये कहीं ना कहीं नाइंसाफी हो भी रही है। क्यों दूसरे व्यक्तियों के लिए टिकट नहीं दी गई। जातिगत की अगर बात करते हैं, कहते हैं जिसकी जिसकी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी, जो भी उनके नारे हैं उसकी भी माने तो लोधी समाज का वोट बैंक Lalitpur जिले के अंदर पैंसठ हजार बताया जाता है। ऐसे में उनको इग्नोर करना, उनकी अनदेखी करना कहीं ना कहीं गलत से दिखाई दे रही है और भारतीय जनता पार्टी को इसका खामियाजा अब इस चुनाव में भुगतना पड़ेगा। अगर समय रहते डैमेज कंट्रोल नहीं रोका गया तो गंधर्व सिंह लोधी कहीं ना कहीं टक्कर देते हुए नजर आएंगे और उनके साथ और वर्गों का भी वोट बैंक है, चूंकि उस व्यक्ति के साथ सिंपैथी भी है और सरलता के कारण लोग उनसे जुड़े हैं, हर व्यक्ति की मदद करने की कोशिश भी करते हैं। जिस प्रकार से कार्यकर्ता बोल रहे थे, तमाम चौपालों में लोगों ने कहा प्रत्याशी बदल दीजिए, हम बीजेपी को जिताएंगे, तो जबरदस्त विरोध के बीच में रामरतन कुशवाहा की टिकट भारतीय जनता पार्टी ने क्लियर तो कर दी, लेकिन विरोध जो है वो खुलकर सामने आ रहा है, विरोध जो है खुलकर दिखाई दे रहा है। ऐसे में स्थिति जो है उसको कैसे संभालेगी भारतीय जनता पार्टी, देखने वाली बात होगी। और जो टिकट की अगर बात करें तो अब जो गंधर्व सिंह लोधी हैं वो 25 तारीख को नामांकन करने की बात कर रहे हैं और पूरे लोधी समाज में उनने चर्चा भी की है और भी चर्चा कर रहे हैं और भी एक साथ लेने की कोशिश कर रहे हैं। तो अब एक बड़ा परिवर्तन कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा। और आपको बताएं, बीएसपी से गुड्डू राजा सामने आ रहे हैं, बीजेपी से रामरतन कुशवाहा हो गए और समाजवादी पार्टी से रमेश कुशवाहा पूर्व विधायक हो गए हैं। तो तीन लोग तो हैं ही, एक व्यक्ति जो है वो अब कहीं ना कहीं जो है वो भी सामने आ रहा है जिसका नाम गंधर्व सिंह लोधी है। तो ऐसे चार लोग आपस में टकराएंगे। और वोटिंग परसेंटेज की बात करें तो चार लाख पचासी हजार करीबन हमारे यहां Lalitpur में वोटिंग है। तो ऐसे में चार दिग्गजों को टकराना और वो भी खुद अपना एक वोट बैंक रखते हैं, एक वेटेज रखते हैं। ऐसे में चुनावी गणित यह समझ में आ रहा है कि जो जीत हार का अंतराल होगा, या कहें कि एक लाख दस हजार, एक लाख बीस हजार के भीतर का जो परसेंटेज होगा उसी के हिसाब से नतीजे आते हुए नजर आएंगे। देखते हैं क्या होता है। गुड्डू राजा ने भी जो बीएसपी में शामिल है उसके बाद समीकरण बदले हैं, और भी पार्टियां प्रत्याशी घोषित कर सकती है। कांग्रेस का प्रत्याशी नहीं आया, आम आदमी पार्टी है, और भी पार्टियां हैं वो भी प्रत्याशी उतार सकती हैं। कहीं ना कहीं कुछ ऐसा होने वाला है जो चौंकाने वाला है, ये स्पष्ट है। गंधर्व सिंह लोधी चुनाव लड़ने वाले हैं, निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे या पार्टी से लड़ेंगे ये कंफर्म नहीं है, लेकिन चुनाव वो लड़ रहे हैं। इस प्रकार की बातें क्लियर सामने आ चुकी है उनके समर्थकों द्वारा, उनके द्वारा खुद बोली गई हैं। चूंकि कैमरे पर वो बोलना नहीं चाहते थे, इसलिए इस प्रकार से वो बातें हम लोगों के माध्यम से सामने आ रही हैं। लेकिन ये बात क्लियर हुई कि गंधर्व सिंह लोधी चुनाव लड़ रहे हैं। देखते हैं भारतीय जनता पार्टी डैमेज कंट्रोल रोक पाती कि नहीं रोक पाती। और आप लोगों का क्या है कहना, क्या गंधर्व सिंह लोधी को निर्दलीय चुनाव लड़ना चाहिए? क्या भारतीय जनता पार्टी ने पिछड़ों में खासतौर से लोधी समाज की अनदेखी की है, इतना तक कि उमा भारती को स्टार प्रचारक तक नहीं बना पाए हैं। पूर्व सांसद हैं झांसी Lalitpur लोकसभा सीट से उमा भारती, पुरानी वेटेज रखती हैं पार्टी में। इसके साथ साथ आपको बताएं कि कल्याण सिंह जी के बारे में अगर लोग कहते तो कल्याण सिंह जी की क्या वो था, अगर आज राम मंदिर बन रहा है तो उसमें सबसे बड़ा योगदान कल्याण सिंह जी का है। हिंदुत्व की अगर भारतीय जनता पार्टी बात करती तो उसमें सबसे बड़ा योगदान लोधी समाज का है। राम मंदिर निर्माण में सबसे बड़ा योगदान लोधी समाज का है। और वहां अगर लोधी समाज की अनदेखी की जाती है तो कहीं ना कहीं आक्रोश तो होगा। वो आक्रोश कुछ इस प्रकार से अब जनता कमेंट करके और अपने विचार कर निकाल के चौपालों में बता रही है। देखते हैं क्या होता है, अपने विचार जरूर रखें। नमस्कार।